मद्रप्रदेश के हर्दा में मगर्दा रोड इस्तित बेरागर रहट नामक जगह पैस्तित पटा का फैक्टिवे मंगलवार सुबह आग लग गई इसके बाद भयानक विस्पोर्ट होने लगे ब्लास्ट इतने तेज़ थे कि आसपास की मारतों को भी उन्होंने हिला दिया आग ने आसपास के घरों को भी अपनी चपेट में ले लिया इससे कई लोगों के मारे जाने की सूचना है लगभग सो से अधिक लोग घायल बताये जा रहे हैं मुखवंद्री डॉक्टर मोहन यादों ने हर्दा ब्लास्ट को लेकर आपात बैठक बुलाई साथी वरिस्ट अधिकारियों को हर्दा के लिए रवाना होने के निर्देश दिये हादसे की सूचना मिलते ही प्रशासने का अधिकारी पुलेस अधिकारियों ने मूर्चा समाल लिया फ्राय ब्रिगेड भी आग बुझाने के लिए पहुँच गई एम्बुलेंस से घायलों को अस्पताल पहुँचाये गया घायलों मरतकों में बच्चे महिलाओं के होने की आशंका व्यक्ति की गई शुरुआती जानकारी के अनुसार या पटा का फैक्टरी राजु अगरवाल की है ब्लास्ट इतने भीशर थे कि आसपास के मकान भी गिर गए मुखवंत्री डॉक्टर यादो के निर्देश मिलते ही मंत्री उदय प्रताप से एसी एस अजीत केसरी डीजी होम गार्ड अर्विन कुमार हर्दा पहुँचे घटना इस्तलप पहुँचका जाय जा लिया और अस्पताल पहुँचकर घायलों से मिलकर डॉक्टर के उचित इलाज के निर्देश दिये हर्दा से ग्रीन कॉरिडोर बनाकर घायलों को हमीदिया अस्पताल भेजा गया जहां उनका इलाज जारी है आगे की जानकारी के लिए हम ले चलते हैं आपको हमारे समवाद दाता सुनिल राठोर के पास प्रसासन की टीम आप देख सकते हो कि पुरा प्रसासन आ गया है अरू